Welcome to shubham tech. दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि Croma की जो स्मार्ट android tv होती है उस उसमें हम अपने मोबाइल की स्क्रीन कैसे कास्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आपकी Croma की स्मार्ट android tv है उसमें आपको रिमोट का जो डाउन बटन है वो प्रेस करना है और ये मीरा कास्ट वाले ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना है। तो जल्दी से मैं नीचे आके इसे इस ओके के बटन से सेलेक्ट करूंगा। तो देखिए, जैसे आप सेलेक्ट करेंगे तो कुछ इस तरीके की स्क्रीन आपके टीवी पर आने लगेगी। देन आपको इस भी मोबाइल को आपको कनेक्ट करना है अपने स्मार्ट टीवी से। तो उसमें आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में आप देख सकते हैं मैं आ चुका हूं। देन आपको कनेक्टिविटी एंड शेयरिंग में आना है। जैसे आप कनेक्टिविटी एंड शेयरिंग में आएंगे तो हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर हमें ऑप्शन मिल जाएगा वाईफाई डिस्प्ले। तो हम वाईफाई डिस्प्ले को सिलेक्ट करेंगे। आपको वाईफाई डिस्प्ले ऑन करना है। जैसे आप वाईफाई डिस्प्ले ऑन करेंगे तो देखिए यहाँ पर लिस्ट आ जाएगी कि किस किस डिवाइसेस का आप कनेक्ट कर सकते हैं। जो मेरी डिवाइस है उसका नाम है स्मार्ट टीवी। तो मुझे मोबाइल में स्मार्ट टीवी सेलेक्ट करना होगा। कि जैसे कि मैंने आपको दिखाया था कि मेरे मोबाइल में दो डिवाइसेस आ रही हैं, तो देखिए ऊपर वाली स्मार्ट टीवी आ रही है, देखिए इसका भी नाम स्मार्ट टीवी है। तो मैं इस पर क्लिक करूंगा, देन क्या कनेक्ट कनेक्ट कनेक्टिंग होने लगेगा ये, और वहां पर भी मेरी जो डिवाइस का नाम है वो लिख के आने लगता है। आप देख सकते हैं कि मेरी जो डिवाइस है वो कनेक्ट हो चुकी है। चलिए इसमें एक मैं यूट्यूब से आपको वीडियो चला के दिखा देता हूँ, जिससे पूरा कंफर्म हो जाएगा कि जो मैं मोबाइल पे आपको दिखा रहा हूँ वही आपको टीवी पर दिखाई दे रहा है। तो जल्दी से मैं अपने मोबाइल में यूट्यूब ओपन करता हूं। तो अब आप देख सकते हैं मैंने अपनी खुद की ही वीडियो चलाई है Croma की जो वॉशिंग मशीन है उसकी अनबॉक्सिंग की। तो आप देख सकते हैं वही चीज़ आप टीवी पे चल रही है। अब आप देख रहे होंगे कि स्क्रीन पे जो साइज है मोबाइल का काफ़ी छोटा आ रहा है, मतलब पोर्ट्रेट में आ रहा है। आप इसे लैंडस्केप में करेंगे तो देखिए पूरी स्क्रीन आ जाएगी। तो अपने मोबाइल को मैं जैसे लैंडस्केप करूंगा तो देखिए टीवी पर भी पूरा व्यू आने लगा है। तो मैं ऐसे दिखाऊं, देखिए तो तो गाइस कुछ इस तरीके से आप अपने जो अपनी जो android tv है, स्मार्ट टीवी, उसमें जो कास्ट वाला ऑप्शन है और उससे यूज़ कर सकते हैं और अपने जो मोबाइल की स्क्रीन है उसे कास्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाता रहता हूं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे क्या कि नेक्स्ट टाइम मैं आपके लिए वीडियो लाऊंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। जय हिंद, जय भारत। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिखिए, मैं आपको उसका जवाब दूंगा। ये वीडियो जो मैंने बनाई है वो भी एक आप ही में से एक सब्सक्राइबर ने मुझे बोला था कि ये वीडियो बना दीजिए कि कैसे Croma टीवी को कनेक्ट करते हैं किसी मोबाइल के साथ, तो मैंने बना दिया। अगर आपका फ्यूचर में भी कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं, मैं वीडियो बना के आपको बता दूंगा। Thank you.